तो दोस्तों स्वागत है आपका आपके अपने चैनल KL study में। दोस्तों CTET 16 December जो फर्स्ट शिफ्ट में पेपर हुआ था गणित का, उसमें हमने कुछ क्वेश्चन तो जो हमें याद थे वो करवा दिए हैं और एक क्वेश्चन छूट गया था तो इसे देख लेते हैं एक बार, ठीक है। तो जो क्वेश्चन था वो क्या था कि आ के पास में पांच पेंसिलें हैं, ठीक है, और बा के पास में कितनी पेंसिल है, एक पेंसिल है, और सा के पास में कितनी, तीन पेंसिलें हैं, ठीक है। तो हम यहाँ पर लिख लेते हैं कि आ के पास में कितनी पेंसिलें हैं, पाँच पेंसिलें हैं, बा के पास में कितनी है, एक है, और सा के पास में कितनी है, यहाँ लिख देते हैं सा के पास में आ, कितनी पेंसिलें हैं, तीन हैं, ठीक है। तो इनको कैसे बांटें कि सभी के पास में बराबर संख्या में पेंसिलें हो जाएं, मतलब जो पेंसिलें हैं सबके पास में बराबर हो जाएं। तो नीचे ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से हमें बताना है, ठीक है। तो आ के पास में कितनी है, पाँच हैं, और यदि ये अपनी दो पेंसिलें सा को दे देगा तो सा के पास में कितनी थी, तीन थी, तो सा के पास में कितनी हो जाएंगी, पाँच, और आ की दो चली जाएंगी तो कितनी बचेंगी, तीन, और बा के पास में एक है तो ये तो बराबर का डिवीजन नहीं हुआ, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं ऑप्शन, सा अपनी दो पेंसिलें बा को देगा क्या तब बराबर होंगी, तो सा के पास में तीन है और बा के पास में कितनी है, एक है, और सा अपनी दो पेंसिलें बा को दे देगा यदि तो इसके पास एक बचेगी और इसके पास तीन हो जाएंगी, और आ के पास में पाँच हैं तो ये भी बराबर का डिवीजन नहीं हुआ। तीसरा ऑप्शन देखते हैं, तीसरा दिया गया है कि आ अपनी दो पेंसिलें बा को दे देगा, ठीक है, यदि आ अपनी दो पेंसिलें बा को दे देगा तो आ के पास कितनी बचेंगी, तीन, बा को दे दी इसने दो तो बा, बा के पास में एक थी तो दो और आ गई तो कितनी हो गई, तीन, और सा के पास में पहले से ही तीन थी तो यही बराबर का डिवीजन हुआ, बराबर बराबर संख्या में क्या हो गई, पेंसिलें, ठीक है। तो सबके पास तीन तीन पेंसिलें हो गई। और चौथा ऑप्शन क्या दिया था, पेंसिलों की संख्या बराबर नहीं हो सकती है, तो ये तो हो तो रही है, ठीक है। तो इसका सही आंसर जो होगा वो होगा हमारा ऑप्शन नंबर थ्री, जब आ अपनी दो पेंसिलें बा को दे देगा तो सबके पास में कितनी कितनी पेंसिलें हो जाएंगी, तीन तीन पेंसिलें, ठीक है। तो इसका यही आंसर सही था, ठीक।